हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन स्टार्ट कर रहे हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्लांट्स के, जिसको अपन मेल वाला तो अपन कंप्लीट कर चुके थे। आज है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और यहाँ पे देखो फीमेल रिप्रोडक्टिव जो पार्ट होता है उसी को हम पिस्टिल, पिस्टिल एक इंग्लिश वर्ड है और जब अगर अपन साइंटिफिक वर्ड बोलेंगे तो उसे हम बोलते हैं गाइनोसियम। अब जो गाइनोसियम है ये फ्लावर का जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, इसको अपन बोलते हैं साइंस में गाइनोसियम। अब गाइनोसियम जो है इसमें कुछ आपकी बुक्स में अलग-अलग टर्म्स दी हुई हैं। सबसे पहले मोनोकार्पेलरी, यानी अगर सिंगल पिस्टिल होगी तो ऐसे गाइनोसियम को अपन बोलेंगे मोनोकार्पेलरी, और अगर एक से ज़्यादा है, मोर देन वन है पिस्टिल, तो उसे अपन बोलेंगे मल्टीकार्पेलरी। फिर उसके बाद में अगर मल्टीकार्पल है तो कुछ फ्लावर्स में ये फ्यूज्ड होंगे, तो जब ये फ्यूज्ड होंगे तो उसे हम बोलेंगे सिनकार्पस, और जब ये फ्री होंगे तो अपन बोलेंगे एपोकार्पस। अब इसके कुछ यहाँ पे आपको डायग्राम्स दिए हुए हैं। अब सबसे पहले देखो आपको दे रखा है ये चाइना रोज़ का है हिबिस्कस, इसमें ये मोनोकार्पेलरी है। और अगर अपन वैसे गाइनोसियम में देखें तो ऊपर की तरफ इसमें स्टिग्मा, आप लोगों ने प्रैक्टिकल में करा होगा, इसमें स्टिग्मा होती है, यहाँ बीच में स्टाइल, स्टाइल होती है और नीचे होती है ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल्स होते हैं। फिर उसके बाद में ये आपको जो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, ये एग्जाम्पल हैं आपके मल्टीकार्पल। और मल्टीकार्पल में जो पहला वाला आपको एग्जाम्पल दे रखा है, कई बार ये क्वेश्चन आता भी है, ये पेपरवर है जिसमें आपको ये सारी पिस्टिल हैं, वो सारी पिस्टिल कैसी हैं, फ्यूज्ड हैं। तो ऐसे ओवरी को अपन क्या बोलते हैं, सिनकार्पस। और यहीं पे जो दूसरी आपको एग्जाम्पल दिया हुआ है माइचेला वाला, इसमें आपको देखो ये सारी ओवरीज हैं जो ओवरीज फ्री हैं, तो इस फ्री वाली जो ओवरीज हैं उन्हें अपन क्या बोलते हैं, एपोकार्पस। अब देखो आपकी जो बुक है उस बुक में जो बुक है, बुक की आपको एनसीईआरटी वाली सबसे पहले पिस्टल, पिस्टल के बाद में माइक्रोस्पोरेंजिया, माइक्रोस्पोरेंजियम कह दो चाहे ओव्यूल कह दो, और फिर है फीमेल गैमेटोफाइट कह दो चाहे एम्ब्रियोसैक कह दो। तो ये इंग्लिश लैंग्वेज और साइंस लैंग्वेज में थोड़ा सा डिफरेंस है। उसके बाद में गाइनोसियम प्रेजेंट, अगर सिंगल पिस्टल है तो मोनोकार्पेली, अगर एक से ज़्यादा है, मोर देन वन है तो मल्टी कार्पल। और मल्टी कार्पल जो होते हैं अगर वो फ्यूज्ड हैं, जुड़े हुए हैं, तो, तो हम बोलेंगे सिन कार्पल, जो अभी आपको डायग्राम में बताया था। और अगर फ्री हैं तो फ्री को हम क्या बोलेंगे, एपोकार्पस। फिर उसके बाद में सिंपल पिस्टिल है, उसमें आपको पार्ट्स, थ्री पार्ट्स आपको दिख रहे हैं। सबसे ऊपर की तरफ स्टिग्मा होती है, फिर स्टाइल होती है, फिर ओवरी होती है। और स्टिग्मा जो है उसका सबसे मेन फंक्शन होता है कि पोलन ग्रेन्स उस पर आके रुकते हैं, इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं, प्लेटफॉर्म फॉर पोलन ग्रेन्स। और यही है, अभी आप आगे जाके पढ़ोगे पोलन पिस्टिल इंट्रैक्शन। तो अगर पोलन ग्रेन्स सेम स्पीसीज के हैं तो तो जर्मिनेट होंगे, और अगर नहीं होंगे तो वो वहाँ पे जर्मिनेट नहीं होंगे। फिर उसके बाद में एक लंबी पतली जो आपको एलोंगेटेड पार्ट दिख रहा है उसे अपन क्या बोलते हैं, स्टाइल। और ये स्टाइल कनेक्ट करती है किसको, स्टिग्मा से ओवरी तक। और ये अधिकतर जो प्लांट्स हैं उन प्लांट्स में ये हॉलो होती है अंदर से। फिर उसके बाद में जो नीचे की तरफ है थोड़ा सा बल्जी पार्ट है, फूला हुआ पार्ट है, उसे अपन बोलते हैं ओवरी। और ओवरी के अंदर आपको मिलेंगे लोक्यूल्स। ओवरी जो है फर्टिलाइजेशन के बाद में फ्रूट में चेंज होती है, या अभी आप जब फ्रूट की डेफिनेशन करोगे। और जो ओव्यूल्स हैं वो ओव्यूल्स किस में चेंज होते हैं, सीड्स में। और ओव्यूल्स जिस कैविटी में रहते हैं उस कैविटी को हम क्या बोलते हैं, लोक्यूल। और ये जो हमारे ओव्यूल्स हैं वो जुड़े रहते हैं, उस जुड़ने वाला जो पार्ट है उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, प्लेसेंटा। और वो भी आपको दिखाई देगा, जैसे प्लेसेंटा आपने इलेवेंथ में पढ़े थे कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। कई किसी में जो है आपको सीड है वो बाहर की तरफ मिलेगा तो पेराइटल है, किसी में आपको प्लेसेंटा के पास में तो फ्री सेंट्रल है या सेंट्रल है, इस तरह से एक्साइल है। तरह तरह के आपने प्लेसेंटेशन पढ़े थे इलेवेंथ में, लेकिन अभी यहाँ उतना डिटेल में ज़रूरत नहीं है। तो डिफरेंट टाइप के जो प्लेसेंटा है वो आपने इलेवेंथ में देख लिया। उसके बाद में अब यहाँ पे देखो ये कुछ डायग्राम आपके एनसीईआरटी ने दे रखे हैं, ये मैंने आपको अभी बता दिया। हिबिस्कस का है जिसमें स्टिग्मा है, स्टाइल है और ओवरी है। फिर यहाँ पे पेपरवेयर है जिसमें कि फ्यूज्ड हैं, तो इनफ्यूज्ड के और यहाँ पे फ्री है तो इसको तो अपन बोलते हैं सिनकार्पस, और ये वाली जो है उसको बोलते हैं एपोकार्पस। उसके बाद में यहाँ पे कुछ थोड़ा सा डिटेल बोलते हैं मेगास्पोरेंजिया। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले अपने पास में कुछ यहाँ एग्जाम्पल दे रखे हैं कि जितनी भी ओवरीज हैं, किसी ओवरी में आपको वन ओव्यूल मिलता है, जैसे यहाँ एग्जांपल आपको दी हुई है, वीट है, पैडी है, मैंगो है, इसके अंदर एक ही ओव्यूल होता है। जबकि कुछ अपने पास एग्जाम्पल हैं जिसमें एक से ज़्यादा ओव्यूल होते हैं, जैसे पपैया है, वाटरमेलन है, ऑर्किड है, तो इसमें आपको ज़्यादा ओव्यूल्स मिलेंगे। अब अपन यहाँ स्टडी कर रहे हैं एक नॉर्मल जो अपना मेगा स्पोरेंजियम है, जिसे अपन ओव्यूल्स बोलते हैं, और इसकी जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर में अपने पास में इस तरह की स्ट्रक्चर है। अगर आप अपन डिटेल में देखेंगे तो यहाँ पे सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसके ऊपर बाहर की तरफ आपको इंटेग्यूमेंट मिलेंगे, और ये इंटेग्यूमेंट दो हैं, एक तो है आउटर और एक होता है इनर। फिर उसके बाद में इसका ये जो पोर्शन है, इस पोर्शन को अपन बोलते हैं माइक्रोपाइल, और यहीं से पोलन ट्यूब जो है वो एंटर करती है। फिर उसके बाद में जो पोर्शन, अ, जिससे कि ये अटैच रहता है वो कहलाता है फ्यूनिकल, और फ्यूनिकल और हमारा जो ये ओव्यूल है ये जिस पोर्शन पे दिखाई देता है, या आप कह सकते हो उसका जो जॉइंट पार्ट है, उस पार्ट को हम बोलते हैं हाइलम। उसके बाद में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है कि इसमें जितना भी टिश्यूज हैं उन टिश्यूज़ को हम बोलते हैं न्यूसिलस, और न्यूसिलस के ऊपर वाला जो पोर्शन है उसे हम बोलते हैं चलाजल एंड, और उसके जस्ट जो अपोजिट होता है उसे हम बोलते हैं माइक्रोपाइल एंड। तो इस तरीके से ये स्ट्रक्चर है। फिर उसके बाद में ये बीच में बिल्कुल जो मिडिल पोर्शन में है ये होता है एम्ब्रियोसेक, जिसको हम बोलते हैं फीमेल गेमेटोफाइट। और ये जो गेमेटोफाइट है, क्योंकि आपको पता है कि अगर ज़्यादा एक से ज़्यादा स्ट्रक्चर है तो उस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, गेमेटोफाइट। तो जो एम्ब्रियोसेक है वही एम्ब्रियोसेक क्या होता है, गेमेटोफाइट। अब देखो अपन यहाँ पे इसकी बुक में भी देख लेते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर, अ, इसको अपन बोल सकते हैं कि इसमें आपको सेवन तो सेल्स मिलती हैं और अपने पास में एट न्यूक्लियस होते हैं एम्ब्रियोसेक में, या आप उसको फीमेल गेमेटोफाइट कह सकते हो। अब देखो यहाँ पे ओव्यूल है तो बहुत छोटी सी स्ट्रक्चर है जो जिससे कि ये जुड़ा हुआ है, उस स्टॉक को हम बोलते हैं फ्यूनिकल। फिर उसके बाद में जहाँ से ये जुड़ रहा है उसे हम बोलते हैं हाइलम। इसके दोनों तरफ जो पूरी तरफ है वो आपको दो एनवेलप मिलते हैं जिन्हें इंटेग्यूमेंट बोलते हैं, आउटर और इनर। फिर जहाँ से पोलन ट्यूब एंटर करती है उसे बोलते हैं माइक्रोपाइल, और माइक्रोपाइल के जो बिल्कुल अपोजिट होता है उस अपोजिट पोर्शन को हम क्या बोलते हैं, चलाजा। फिर उसके बाद में जितना टिश्यू सिस्टम है उस टिश्यू को हम बोलते हैं न्यूसिलस, और बीच में एम्ब्रियो सैक होता है या उसे हम बोलते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। अब ये जो स्ट्रक्चर है ये स्ट्रक्चर ओव्यूल की है और आपके पास में ये जो है तीन नंबर में क्वेश्चन आ सकता है जिसमें आपकी स्ट्रक्चर भी आपको देनी है प्लस उसका लेबल डायग्राम बनाना है। इसके बाद में स्टार्ट हो रहा है आपका Megasporogenesis. Megasporogenesis मतलब कि किस तरीके से मेगास्पोर्स बनेंगे, तो उसके लिए अपने पास में इस तरीके से न्यूसिलस है और न्यूसिलस की कोई भी एक सेल है वो सेल अपने साइज में बढ़ जाएगी और उसे हम बोलेंगे आर्किस्पोरियल सेल, और थोड़ी टाइम बाद हम इसको चेंज कर देंगे और इसको बोलेंगे मेगा स्पोर मदर सेल जो होगी टू एन। अब ये जो टू एन है इसमें मियोसिस डिवीज़न होगा और मियोसिस डिवीज़न होने से इसमें फोर आपको मेगा स्पोर्स बनेंगे और फोर मेगा स्पोर्स में से कोई भी तीन जो हैं वो तीन डीजनरेट हो जाएंगे और केवल एक मेगा स्पोर है वो फंक्शनल रहेगा और वही मेगा स्पोर है आगे जाके डिवाइड करके क्या बनाएगा, एम्ब्रियो सैक। अब यहाँ पे देखो हमारे पास में ये फंक्शनल मेगा स्पोर था जो कंटिन्यू जो है थ्री माइटोटिक डिवीज़न करेगा। सबसे पहले फर्स्ट डिवीज़न होगा तो ये फर्स्ट डिवीज़न है जिससे आपके पास में दो न्यूक्लियस बनेंगे। उसके बाद में सेकंड है जिससे दो के चार होंगे और फिर उसके बाद में थर्ड माइटोटिक डिवीज़न है जिससे आपको एट न्यूक्लियस दिखा दिख रहे हैं। अब ये जो एट न्यूक्लियस है ये एट न्यूक्लियस थोड़े टाइम बाद अरेंज हो जाएंगे जिसमें से तीन जो है आ, किस तरफ जाएंगे, चलाजल एंड पे, तो उनको तो हम बोलेंगे ये चलाजल एंड है और इस चलाजल एंड पे जो जाएंगे उनको तो हम बोलेंगे एंटीपोडल, और जो माइक्रोपाइल एंड पे जाएंगे उसको हम बोलेंगे एग एपरेटस। और एग एपरेटस में हमारे पास में दो तो जो साइड वाले हैं छोटे उनको तो हम बोलेंगे सिनर्जिड, और जो बड़ी होगी जो कि एम्ब्रियो बनाएगी उसे हम बोलेंगे एग, और बाकी जो दो हैं वो दोनों फ्यूज होके एक जो है सेल बनाएंगे जिसमें सेल एक होगी और दो न्यूक्लियस होंगे जिसे हम बोलेंगे सेंट्रल सेल या हम उसको पोलर सेल भी कह सकते हैं क्योंकि एक सेल है लेकिन उसमें न्यूक्लियस कितने हैं, दो। ये जो स्ट्रक्चर है ये स्ट्रक्चर बाद में चेंज हो जाएगी किसमें, एम्ब्रियो सैक में, जिसको हम बोलेंगे एम्ब्रियो सैक। और अभी आप पहले भी मैंने आपको बताया कि एम्ब्रियो सैक ही होती है फीमेल गैमेटोफाइट। और ये आपका बिल्कुल नॉर्मल या आप कह सकते हो मैच्योर स्ट्रक्चर है जिसमें आपको तीन एंटीपोडल है अब इसको अपोजिट कर दिया डायरेक्शन में, तो ये चलाजल एंड है जहाँ एंटीपोटल हैं तीन। उसके बाद में मिडल में आपके पास में सेंट्रल सेल है जिसमें दो पोलर न्यूक्लियस है। फिर ये एग एपरेटस है जो कि, अ, जिसमें आपको दो तो सिनर्जिड दिख रही हैं और एक आपके पास एग सेल है जो आपकी बनाएगी एम्ब्रियो, और जो सेंट्रल सेल है वो बनाएगी एंडोस्पर्म। तो इस तरह से ये स्ट्रक्चर रहेगी। उसके बाद में ये फिलीफॉर्म एपरेटस है, फिलीफॉर्म एपरेटस जो कि सिनर्जिड सेल के पास में होता है और इसका मेन फंक्शन होता है, अ, किसी भी, अ, जो स्ट्रक्चर है या जो भी पोलन ट्यूब है उस पोलन ट्यूब को अट्रैक्ट करने के लिए ये केमिकल्स रिलीज़ करते हैं और केमिकल जब रिलीज़ करते हैं तो उनसे अट्रैक्ट होकर पोलन ग्रेन, पोलन ट्यूब यहाँ एंटर करती है और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, कीमोट्रोपिज्म। जब किसी भी, अ, केमिकल से कोई चीज़ अट्रैक्ट होती है तो हम उसे बोलते हैं कीमोट्रोपिज्म। तो ये यहाँ तक का जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर आज मैं आपको करा रही हूँ, उसके बाद में नेक्स्ट आपको कराऊंगी। Thank you. अब सबसे पहली बात है कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट भी लिखिए कि आपको और भी क्या और कैसे इसमें पढ़ना है। ठीक है, ओके, थैंक यू.